क्या होगा अगर पैट्रोल को एक साल के लिए फिरिज में रख दिया जाए? क्या होगा अगर कोई सेव के 200 बीजो को खा ले? क्या आप जानते हैं कि पानी में मॉबाइल फोन के गिरने पर उसे कैसे ठीक किया जा सकता है? या फिर क्या आप ये जानते हैं कि हाईवे पर ड्राइव करने के दोरान कार की खिड़की बंद करने से आप 1000 रुपे बचा सकते हैं? लेकिन कैसे? क्या आप जानते हैं कि हमारी नाक में बाल क्यूं होते हैं? क्या आप ये जानते हैं कि बिल्ली का रास्ता काटना अशुब क्यों मान चाता है क्या आपने कभी सोचा है कि बादल के चलने की स्पीड क्या होती होगी अगर नहीं तो बने रहे इस वीडियो के साथ आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी कि रोजाना एक सेव खाने से डॉक्टर के पास जाने की जरुत नहीं पड़ेगी जो बिल्कुल सही है लेकिन क्या आप जानते हैं कि सेव सिहत के लिए जितना फाइदेमंद होता है उसके बीज इंसान की सिहत के लिए उतने ही हानिकारक स जाता है तो उसकी कुछी देर में मौत हो जाएगी दरसल साइनाइड शरीर के अंदर जाकर खून को बहुत गाड़ा कर देता है जिसकी वज़े से हार्ट खून पंप नहीं कर पाता है और ज्यादा काम करने की वज़े से फेल हो जाता है ऐसे में हार्ट फेल के करड़ व्य नाग के अंदर भी बाल होते हैं जिनने सुन्दर लगनी की वज़े से वैक्स करके अलग कर दिया जाता है। लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि नाग के अंदर बाल होने से इंसान कई तरह की खतरनाक बीमारियों से बच सकता है। क्योंकि बहुत से कीटाणू और वाइरस सांस के जरी शरीर के अंदर प्रविश करते हैं ऐसे में नाग के अंदर मौजुद बाल उन बैक्टिरिया और वाइरस को शरीर के अंदर जाने से रोकने का काम करते हैं इसके लावा नाक के बालों में नमे भी होती है जो प्रदूशित और गंदी हवा में मौजूद वाइरस को सीधा फिपड़ों में जाने से रोकते हैं और हवा को फिल्टर करने का काम करते हैं आपको यह जानकर हैरानी होगी कि नाक के बाल होने से व्यक्ति को अस्थमा होने का खत्रा कम हो जाता है क्यूंकि उसके फिपड़ों तक साफ ऑक्सिजन पहुंचती है ऐसे में अगर आप बहतरीन लोग और खुबसूरती के लिए नाक के बाल साप करते हैं तो आपको दूसरे व्यक्ति के मुकाबले संकरमण और अस्थमा होने का खत्रा ज्यादा होगा भारत में इस बात को बहुत ज्यादा फॉलू किया जाता है कि अगर घर से बाहर निकलने पर बिल्ली रास्ता कार दे तो कोई भी शुबकारी नहीं हो पाता है इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो हम नहीं चानते हैं लेकिन बिल्ली के रास्ता काटने को अशुब क्यों माना जाता है हम इस राज से परदा उठाने जा रहे हैं दरसल पुराने समय में जब गाड़िया नहीं हुआ करती थी तो लोग यात्रा करने और सामान ढोने के लिए बैल गाड़ी और घोड़ा गाड़ी का इस्तेमाल किया करते थे ऐसे में रात के समय यात्रा के दौरान रास्ते में अगर कोई बिल्ली दिख जाए तो घोड़ी और बैल उसे देख कर रुख जाते थे क्योंकि रात के अंधेरे में बिल्ली की आँखे चमकती हैं जिसे देख कर दूसरे जीव डर जाते थे ऐसे में बिल्ली के रास्ते से हटने तक बैल गाड़ी और घोड़ा गाड़ी रास्ते पर काफी देर तक खड़ी रहती थी जिसकी वज़े से लोगों को यातरा पूरी करने में देर हो चाती थी ऐसे में धीरे-धीरे बिल्ली के रास्ता काटने का अंद्विश्वास फैलने लगा क्योंकि लोगों को लगता था कि बिल्ली जिसके रास्ते में आती है वे ना तो समय पर काम पर पहुँच पाता है और ना ही उसके शुबकारी हो पाते हैं इस तरह आधुनिक योग में गाड़ियों के चलन के बावजुद भी लोग बिल्ली के रास्ता काटने वाली बात पर यकीन करते हैं और किसी भी शुबकारी से पहले बिल्ली को नहीं देखना चाते हैं यूं तो दुनिया भर में एक से बढ़कर एक टूरिस्ट प्लेस मौजूद हैं जहां जाने के लिए परेटक अपनी जान जोखी में डालने से भी पीछे नहीं हटते हैं लेकिन क्या आपने कभी नर्क के रास्ते पर चलने के बारे में सोचा है जो आपको एक ऐसी जगे ले जाएगा जिसके बारे में आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा अगर नहीं तो आपको बता दें कि इस तरह का एक रास्ता न्यू मेक्सिको में मौजूद है जिसे रोड टू हैल के नाम से जान जाता है यही वज़े है कि इस रास्ते को रोड टू हैल के नाम से जाना चाता है जो दिखने में डरावना जुरूर लगता है लिकिन यह मेक्सिको का एक मशूर टूरिस्ट प्लेस है अगर आप भी एडवेंचर के शौकीन है जो एक पैकेट में आता है लिकिन कि आप ने कभी सौस के पैकेट पर लिखे नमर्स पर ध्यान दिया है जो उसकी क्वालिटी और टेस्ट के बारे में बताते हैं अगर नहीं तो हम आपको बता दे कि सौस के पैकेट पर लिखे नमर्स या पता लगाए जा सकता है कि sauce मीठा है या फिर तीखा इसके लिए McDonald's company ने कुछ numbers set किये हैं अगर packet पर 5 से नीचे के number यानी 1, 2, 3 और 4 लिखा होता है तो sauce का स्वाद हलका मीठा होगा वहिए अगर packet पर 5 से उपर के number यानी 6, 7, 8 और 9 लिखा होता है तो sauce तीखे स्वाद वाली होगी यगीनना आप मैंसे बहुत से लोग McDonald's की इस sauce ट्रिक के बारे में नहीं जानते होंगे, क्यों सही कहा न fact number 6, आप मैंसे बहुत से लोगों को चॉकलेट खाना पसंद होगा जो स्वाद में बहतरीन होने के साथ-साथ मांसिक तनाव को कम करने का काम करती है लेकिन क्या आपने कभी गाडियों से भरी सड़क पर चॉकलेट को जमते हो देखा है अगर नहीं तो इस समझेदार किसे को जानने के बाद आप भी हैरान रह जाएंगे दरसल एक बार पोलेंड में लिक्विड चॉकलेट को ट्रक में भरकर एक शहर से दूसरे शहर ले जाय जा रहा था लेकिन हाइवे पर ट्रक का एकसिडेंट हो गया और सारी चॉकलेट सड़क पर फैल गई पोलेंड में कफी ज़्यादा ठंड होती है इसलिए कम तापमान की वज़े से लिक्विड चॉकलेट परिफ की तरह सड़क पर ही जम गई ऐसे में उस चॉकलेट को साफ करने के लिए हाइवे को पूरे एक दिन के लिए बंद कर दिया जबकि वहां मौझूद कई गाड़ियां भी चॉकलेट के साथ सड़क पर ही जम गई ऐसे में कड़ी मशक्कत के बाद चॉकलेट को हाइवेज से साफ किया गया जिसके बाद हालात नॉर्मल हुए आपको बता दे कि पोलेंड में चॉकलेट जैसी लिकृट चीजों का ट्रैंस्पूर्ट करने के लिए खास तरह के ट्रक का इस्तेमाल किया चाता है जो ठंड की वज़े से लिकृट को जमने नहीं देते हैं और उसे अंदर से गर्म रखते हैं लेकिन शायद उसे चॉकलेट को सड़क पर ही जमना था इसलिए तो सारी सुबदाएं होने के बावजुद भी त्रक का एक्सिडेंट हो गया था नीले आसमान पर सफेद रंग के बादल देखकर हर किसी का दिल खुश हो जाता है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि बादल की स्पीड कितनी होती होगी मौनसून के दोरान ये बादल एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं और वहां बारिश करते हैं एसमान की स्पीड क्या होती होगी एक बादल की नॉर्मल स्पीड 0.04 किलोमीटर प्रति सेकंड होती है इसे साब सेवे बादल सिर्फ 7 घंटे के अंदर दिल्ली से मुंबई तक का सफर पूरा कर लेता है जबकि बादल के अंदर काफी ज़्यादा मातरा में पानी भरा होता है लेकिन इसके बावजुद भी उसकी स्पीड काफी ज़्यादा होती है वहीं कार से सफर करने पर दिल्ली से मुंबई पहुँचने में लगभग 10 से 12 घंटे का समय लगता है इस बाद से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि प्राकरतिक चीजों की शक्ती कितनी ज़्यादा होती है अगर आप कम से कम पैटरोल का इस्तेमाल करके एक शहर से दूसरे शहर तक का सफर पूरा करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपनी कार की खिड़की बंद करके रखनी होगी जी हां आपने बिलकुल सही सुना तेज स्पीड में कार चलाने के दौरान कार की खिड़की बंद रखने से कम फ्यूल खर्चोता है दरसल हाइवे पर ड्राइव करने के दौरान अगर कार की खिड़की खुली रहती है तो तेज हवा लगने की वज़े से 10% पैटरोल ज्यादा खर्चोता है ऐसे में अगर आप तेज स्पीड में हाइवे पर ड्राइविंग कर रहे हैं तो अपनी कार का शीशा बिलकुल भी खुलाना छोड़ें क्योंकि वर्तमान में हर काम स्मार्ट तरीके से पूरा किया जाता है लेकिन इसी स्मार्टनेस की वज़े से कभी कबार मोबाइल पानी या किसी लिकुर्ड में गर जाता है क्योंकि हम घर के काम करने के दौरान भी मोबाइल का बेवज़े इस्तमाल कर रहे होते हैं ऐसे में मोबाइल को खराब होने से बचाने के लिए आपको सबसे पहले फोन को सुचॉप कर देना चाहिए ताकि उसका कोई अंदुरूनी पार्ट शॉर्ट सरकिट होने से खराब ना हो चाहिए इसके बाद मोबाइल फोन को साफ करके सिम कार्ड और बैटरी को निकाल कर अलग कर देना चाहिए अगर बैटरी अलग नहीं होती है तो कम से कम सिम कार्ड और मेमोरी को बाहर निकाल लेना चाहिए इसके बाद मोबाइल को तेज हातों से उपर से नीचे की तरब जटकना चाह ताकि फोन के अंदर घुसा पानी बाहर निकल जाए। इसके बाद मोबाइल फोन को एर ड्रायर की मदद से सुखा लेना चाहिए क्योंकि उसकी हवा गर्म होती है और पानी को आसानी से सोख लेती है। ड्राय कर सकते हैं जिससे उसके खरावनी का चांस कम हो जाता है। इस सवाल का जवाब जाने से पहले हम आपको ये बता दें के हर तरल पधारत का फ्रीजिंग पॉइंट अलगलग होता है। इसलिए दूद या पानी की तरह पैट्रोल तरल होने के बावजुद भी आसानी से नहीं जमता है। पैट्रोल का फॉर्मूला CNH2N2 होता है जिसमें मुखरूप से कारवन और हाइड्रोजन योगिक पाये जाता है। पैट्रोल का फ्रीजिंग पॉइंट पानी के मुकाबले नीचे होता है जिसकी वज़े से पैट्रोल माइनस 60 डिगरी सेलसेस के तापमान में जमना शुरू होता है। लेकिन फ्रीज में फ्रीजर का तापमान इतना कम नहीं होता है। इसलिए अगर आप पैट्रोल को उसमें रख भी देंगे तो वैं जमेगा नहीं। फिर चाहिए पैट्रोल गाड़ी के अंदर फ्यूल टैंक में हो या फिर किसी पैट्रोल पंपर। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। साथी चैनल को भी सब्सक्राइब करें। जैहन दोस्तों!